सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा आज का एक छोटा सा वीडियो होगा जो कि 10 या 15 मिनट का वीडियो होगा। आप सभी को इस वीडियो को कंप्लीटली देखना है। जो 2018 में जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे बीओसी सर्टिफिकेट के एग्जाम में, वो सारे क्वेश्चन जो है ना हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। जो 2018 के पेपर में अगर आप बी सर्टिफिकेट के कैडेट हो या सी सर्टिफिकेट के कैडेट हो तो आप सभी को वीडियो कंप्लीटली देखना है। ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, बहुत छोटा ही वीडियो होगा, ठीक है। तो ड्रिल और वेपन ट्रेनिंग के ऊपर जितने भी क्वेश्चन पूछे थे 2018 में, वो सारे क्वेश्चन हम आज की इस छोटी सी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आप सभी सिर्फ रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप सभी को कमेंट बॉक्स में आपका नाम कमेंट करना है और साथ में आपके बटालियन का नाम कमेंट करना है, ताकि मुझे पता चलता है कि भाई इस क्लास को कौन कौन देख रहा है, इस वीडियो को कौन कौन देख रहा है, ठीक है। और साथ में मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बता दीजिए कि आपके डायरेक्टरेट का बी और सी सर्टिफिकेट का एग्जाम कब होने वाला है, ठीक है। तो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज की तेरह मार्च है, तो बहुत सारे कैडेट का ना चौदह मार्च को पेपर आने वाला है। तो आप सभी बता दीजिए कि आपका एग्जाम कब आने वाला है, ठीक है। तो मैं उसके रिलेटेड में जल्दी जल्दी आप सभी के लिए वीडियोस प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए बिल्कुल आज का जो वीडियो है हम स्टार्ट करते हैं। तो 2018 का ये क्वेश्चन पेपर है जो कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये कॉमन सिलेबस जो है वो 245 मार्क के लिए कॉमन सिलेबस के ऊपर पूछा जाता है, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे जो इसका पॉइंटर बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। एक मिनट में हम जो इसका पॉइंटर बड़ा कर लेंगे। चलिए तो बात करेंगे भैया ड्रिल के ऊपर। तो ड्रिल के ऊपर हमेशा 10 मार्क के लिए पूछा जाता है, ठीक है। तो जितने भी बी और सी सर्टिफिकेट वाले कैडेट से अच्छे से देखिए। चलिए तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है, सावधान में पैरों के पंजों में कितना डिग्री का कोण बनता है? तो सावधान में पैरों के पंजों में जो है भाई थर्टी डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। थर्टी का एंगल बनता है, आप सभी को पता ही है, ठीक है। तो यहाँ पे थर्टी का एंगल होगा, ठीक है। चलिए वेट थोड़ा सा यहाँ पे ना कितना बनेगा, तो थर्टी का एंगल बनेगा, थर्टी डिग्री का एंगल बनेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हर किसी को पता है, ये मुझे भी पता है। चलिए उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या पूछा था, सलामी शस्त्र के दौरान कितनी हरकतें होती है? तो भैया सलामी शस्त्र के दौरान तीन हरकतें होती है। कितनी हरकतें होती है? तो तीन हरकतें होती है। चलिए उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। धीरे व तेज चाल में क्रमशः और कितना इंच का कदम होता है? तो भैया धीरे चाल में, धीरे व तेज चाल में क्रमशः कितना और कितना इंच का कदम होता है? तो कितना और कितना कदम का होगा? तो भैया यहाँ पे होगा सत्तर का और यहाँ पे होगा थर्टी का। कितना? तो सत्तर कदम थर्टी इंच, ठीक है। तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो तेज चाल में कैडेट एक मिनट में कितना कदम चलता है? तो भैया तेज चाल में एक मिनट में कैडेट कितना कदम चलता है? वो तो चलेगा भाई 116 कदम या यहाँ पे लिख देंगे हम 110 कदम, ठीक है। 110 या 116 इन दोनों में से वो चलेगा। अब 110 जो है, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 110 कदम कौन चलेगी, तो भैया जितने भी गर्ल्स कैडेट हैं, ठीक है, तो गर्ल्स कैडेट 110 चलेगी और 116 जो है वो कौन चलेगा, तो बॉयज कैडेट चलेगा, ठीक है। जो है एसडी कैडेट चलेंगे, ठीक है, एसडी और ये एसडब्ल्यू, ठीक है। तो एक मिनट में जो है तेज चाल में एक मिनट में जो है एनसीसी कैडेट कितना चलेंगे, कितना कदम चलता है, तो 110 या 116 कदम, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पे स्पेसिफिक नहीं पूछा है कि बॉयज कितना चलेंगे या गर्ल्स कितना पूछ चलेंगे, तो इसलिए हम ये दो भी आंसर इसमें लिखेंगे। चलिए उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था कि वर्ड ऑफ कमांड के भाग लिखो। तो भैया वर्ड ऑफ कमांड कितने भाग के होते हैं, तो वर्ड ऑफ कमांड दो भाग के होते हैं, बिल्कुल आप सभी को पता है। एक होता है कार्यकारी, दूसरा होता है चेतावनी, ठीक है, जिसको हम कॉशनरी एंड एग्जीक्यूटिव कहते हैं, और दो वर्ड ऑफ कमांड के भाग होते हैं। चलिए उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था कि क्वार्टर गार्ड में कितने कैडेट होते हैं। तो भैया क्वार्टर गार्ड में कितने कैडेट होते हैं, तो क्वार्टर गार्ड में आठ कैडेट होते हैं। कितने कैडेट होते हैं, तो आठ कैडेट होते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन कि राष्ट्रपति के लिए का गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। तो भैया राष्ट्रपति के लिए कौन सा गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है, मतलब कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा सम्मान। क्या होगा, सम्मान, ठीक है। राष्ट्रपति के लिए सम्मान का गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। तो ये ऑफिशियली आंसर शीट है, ठीक है। यहाँ पे मैं आप सभी को कुछ ही देर बाद ना इसकी ऑफिशियली आंसर शीट भी आपको दिखाऊंगा, आप टेंशन ना लीजिए, ठीक है। जितने भी कैडेट्स आप देख रहे हो तो इसकी ऑफिशियली आंसर आंसर शीट भी मैं दिखाऊंगा, आप टेंशन ना लीजिए। चलिए उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था कि कदम प्रकार के होते हैं। तो भैया कदम कितने प्रकार के होते हैं, तो कदम जो है चार प्रकार के होते हैं, आप सभी को ये भी पता होना चाहिए, ये कई बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए तो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। अब यहाँ से जो है हमारे बड़े क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। तो सलामी शस्त्र किस रैंक के ऊपर दिया जाता है, तो सलामी शस्त्र किस रैंक के ऊपर दिया जाता है, तो मेजर के ऊपर के रैंक वाले को जो है मेजर से ऊपर की रैंक, मेजर से ऊपर की रैंक की रैंक वालों को, ठीक है, सलामी शस्त्र दिया जाता है। याद रखिएगा मेजर से ऊपर की रैंक वालों को जो है वह सलामी शस्त्र दिया जाता है, जो कि एक मार्क के लिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, आप इस क्वेश्चन को अच्छे से याद रखिए। तो चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं, बड़ा क्वेश्चन। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है, तो यहाँ पे हमें परिभाषा लिखनी है, ड्रिल की परिभाषा लिखनी है। तो ड्रिल की परिभाषा क्या होगी, किसी प्रोसीजर को, किसी प्रोसी किसी प्रोसीजर को क्रमवार एवं क्रमवार एवं उचित तरीके से चलिए मेरी हैंड राइटिंग आप देख सकते हो अभी यहाँ पे जो है लिखना मतलब कि बहुत दिक्कत वाली बात होती है, ठीक है। उचित तरीके से तरीके से अनुकरण करने की कार्यवाही को, अनुकरण करने की करने की कार्यवाही को ड्रिल कहते हैं, ठीक है, कार्यवाही को को ड्रिल कहते हैं। I hope कि आप सभी को इसकी ड्रिल की परिभाषा पता ही होगी, ठीक है, ड्रिल कहते हैं। तो ये ड्रिल की परिभाषा है, आप सभी याद रखिए, जो कि एक मार्क के लिए आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था और कई बार ये क्वेश्चन भाई चार मार्क के लिए, कई बार तीन मार्क के लिए भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप सभी को इस क्वेश्चन का आंसर अच्छे से रट लेना है, ठीक है। तो चलिए, अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो सभी कैडेट एक बार लाइक बटन दबा दीजिए, या वीडियो आपको थोड़ा सा भी लगता है कि इंफॉर्मेटिव है, आपको कुछ नई चीजें सीखने को मिल रही है, तो एक बार लाइक बटन दबा दीजिए। तो चलिए बिल, बिल्कुल अब हमारा जो नेक्स्ट पार्ट आता है, जिसको पार्ट टू, जिसको डब्ल्यू टी कहा जाता है, तो डब्ल्यू टी का मतलब होता है वेपन ट्रेनिंग। क्या होता है? तो वेपन ट्रेनिंग, जिसको हम शस्त्र प्रशिक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं? तो शस्त्र प्रशिक्षण। तो वेपन ट्रेनिंग के ऊपर C Certificate के Exam में दस मार्क के लिए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति आप सभी को करना है। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि पॉइंट टू टू राइफल का वजन कितना होता है। तो पॉइंट टू टू राइफल का वजन कितना होता है? तो सिक्स पॉइंट टू ऑन्स इसका वजन होता है। याद रखिएगा सभी कैडेट, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे, रिक्त स्थानों की पूर्ति करोगे। तो चलिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो है, पॉइंट टू टू राइफल की मजल वेलोसिटी कितना फीट प्रति सेकंड की होती है। तो यहाँ पे जो है वो ऑफिशियली आंसर लिखा गया है एक हजार अस्सी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑफिशियली आंसर एक हजार अस्सी लिखा हुआ है, लेकिन मैं यहाँ पे बता दूं कि मैंने बहुत जगह पे एक हजार तीस फीट भी देखा है, ठीक है, कई जगह पे मैंने सत्ताईस सौ फीट प्रति सेकंड की भी देखा है, ठीक है। तो आप जो है आप तीनों को भी याद रखिए, ठीक है। पहले जो पॉइंट टू टू जो राइफल होती थी तो उसकी जो है मजल, मजल वेलोसिटी एक हजार तीस प्रति सेकंड की भी होती थी, ठीक है। तो कई बार जो है ये क्वेश्चन, कई बार नहीं हर साल ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप सभी लोग अच्छे से याद रखिए। ये जो अभी मैंने ऑफिशियली देखा है, ठीक है, तो हैंडबुक में आपको जो है ये सत्ताईस सौ फीट भी दिखाई देगा, ठीक है। तो तीनों भी आप अच्छे से याद रख सकते हो। तो चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, 7.62 mm SLR का वजन कितना होता है। तो भैया SLR का वजन कितना होता है? तो 4.4 केजी, ठीक है, 4.4 केजी, 4.4 किलोग्राम, ठीक है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, 7.62 mm SLR का कारगर रेंज कितना होता है। तो SLR का इफेक्टिव रेंज कितना गज का होता है? बिल्कुल सही है, आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, तो 300 गज का होता है। कितना? तो 300 गज का होता है, 300 यार्ड्स का होता है, बिल्कुल सही है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा गया है, ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा गया है, तो याद रखिएगा सभी कैडेट, तो 7.62 mm LMG कितने मोटे भागों में खोली जाती है? तो एलएमजी जो है वो कितने भागों में खोली जाती है? तो ऑलरेडी आप सभी को पता है कि एलएमजी हमेशा पांच भागों में खोली जाती है। कितने भागों में? तो एलएमजी जो है वो हमेशा पांच भागों में खोली जाती है। तो ये भी क्वेश्चन जो है एक मार्क के लिए पूछा गया था। इस तरीके से ये क्वेश्चन टोटल पांच मार्क के लिए पूछे गए थे। उसके बाद देखिए यहाँ से अब बड़े क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। तो बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछा गया है, तो एलएमजी के पांच बड़े भागों के नाम लिखो, जो कि यहाँ पे दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो 2018 में एक ही क्वेश्चन दो बार आया है, इस बात को भी आप याद रखिए। एक क्वेश्चन तो एक मार्क के लिए आया था, रिक्त स्थान की पूर्ति करो, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आया है जो कि दो मार्क के लिए आया है। ठीक है, तो अभी देखेंगे भैया कि इसके आंसर क्या है। ठीक है, और उसके बाद में इसका भी आंसर देखेंगे, अच्छी शूटिंग की क्या खास बात है। तो चलिए यहाँ पे देखिए ये ऑफिशियली आंसर शीट है जो कि आप यहाँ से देख सकते हो। ठीक है, तो ये सारी की सारी क्या है, ये ऑफिशियली आंसर शीट है। ओके, तो कहाँ थे हम, चलिए यहाँ पे। तो एलएमजी कितने भागों में खोली जाती है, तो आप सभी ने बताया बिल्कुल पांच भागों में खोली जाती है। तो उन पांच भागों के नाम क्या क्या है, तो सबसे पहले तो पिस्टन ग्रुप, उसके बाद में barrel group, butt group, body group और वाईपैड ग्रुप। ठीक है, तो इन पांच भागों में एलएमजी को खोला जाता है, आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए। तो मैं आप सभी को यहाँ पे एक ही बात बताऊंगा कि आप सभी को रट लेना है अभी। ठीक है, अभी रट लीजिए, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आने वाला है। ऐसा एक भी साल नहीं, चाहे आप बी के कैडेट हो, ठीक है, चाहे आप बी के कैडेट हो, चाहे सी के कैडेट हो, हर साल ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ऐसा एक भी साल नहीं है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना पूछा गया हो। ठीक है, तो चलिए उसके बाद में यहाँ पे उन्होंने दूसरा क्वेश्चन वहां पे पूछा था कि अच्छी शूटिंग की क्या खास बातें हैं। ठीक है, अच्छी शूटिंग की क्या खास बातें हैं। ठीक है, तो अच्छी शूटिंग की क्या खास बात है, तो इसका भी आंसर हमें लिखना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आराम से आराम साइट लेट कर पोजीशन को बनाना। ठीक है, उसके बाद में टारगेट को देखकर खाका अपने दिल में जमाए। ठीक है, फिर मजबूत पकड़, दुरुस्त शिस्त या दुरुस्त ट्रिगर ऑपरेशन। तो ये तीन पॉइंट भी आप अच्छे से याद रख सकते हो। ठीक है, कई जगह पे ये तीन ही पॉइंट, बहुत सारी जगह पे ये तीन ही पॉइंट दिए हुए हैं। तो मजबूत पकड़, दुरुस्त शिस्त लेना और दुरुस्त ट्रिगर ऑपरेशन। ठीक है, तो ये जो है एक अच्छी शूटिंग की खास बातें हैं। तो I hope कि ये 2018 के C Certificate के Exam में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे जो हम अभी हमने जो डिस्कस किया था, जो कि अभी हमने देखा था कि ड्रिल के ऊपर कौन से क्वेश्चन पूछे थे और हमने देखा था कि वेपन ट्रेनिंग के ऊपर कौन से क्वेश्चन पूछे थे। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो ये बाकी जो है नेशनल इंडिकेशन, ये बाकी चीजें हम एक नेक्स्ट वाली वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे मैं एक बात आप सभी को बता दूं कि देखिए बहुत सारे कैडेट का ना अभी कुछ ही दिनों में एग्जाम आने वाला है और उनकी बिल्कुल पढ़ाई नहीं हुई है। ठीक है, अगर आपका भी एग्जाम कुछ ही दिनों में आने आने वाला है और आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, तो MISSION NCC ने आप सभी के लिए mission NCC model question paper को लॉन्च किया है, जो कि आप देख सकते हो। आपका जो पेपर होगा ना वो सेम टू सेम इसी तरीके से होगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो अच्छे से। ठीक है, सेम टू सेम इसी तरीके से होगा, मतलब कि ये आपका पेपर का पैटर्न होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी चीजें अच्छे से देख सकते हो। ठीक है, चलिए तो इसमें मैंने दो कोर्सेज बनाए हैं, एक जो है बी सर्टिफिकेट वालों के लिए और दूसरा कोर्स बनाया मैंने सी सर्टिफिकेट वाले के लिए। तो अगर बी सर्टिफिकेट के कैडेट हो, कुछ ही दिनों में आपका एग्जाम आने वाला है और आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, तो ये mission NCC model question paper ना आपको हेल्प करेंगे आपका एग्जाम क्लियर करने में, ठीक है। इसमें वो सारे क्वेश्चन है जो हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे क्वेश्चन ना इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। तो बी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को मिलेंगे टोटल आठ क्वेश्चन पेपर, उनके आठ आंसर शीट अलग से मिलने वाली है, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक, जिसमें 270 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप सभी इतना भी पूरे के पूरे ये सभी के सभी आठ क्वेश्चन पेपर को भी पूरा रट के जाते हो ना, तो मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ आप बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में, आप बी सर्ट के एग्जाम में ना ए ग्रेड से पास होंगे, मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ, ठीक है। लेकिन आप सभी को इतनी सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप कोई स्किप करोगे तो स्किप नहीं करना है, सभी चीजें पढ़नी है, ठीक है। लेकिन एक पेड कोर्स है, इसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो बी सर्टिफिकेट की कोर्स की फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज, एक सौ निन्यानवे रुपए, ठीक है। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हो इस कोर्स को परचेस करने के लिए तो यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया है, इस व्हाट्सएप नंबर पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना होगा। तो चलिए अब बात करते हैं, बहुत सारे कैडेट इस साल सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले, कुछ ही दिनों में सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले। तो भैया सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को ना ऐसे टोटल दस क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं। जी हाँ, टोटल दस क्वेश्चन पेपर। इतना भी पूरा का पूरा रटोगे ना तो मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ आप अच्छे ग्रेड से पास होगे, ठीक है। लेकिन आप सभी को पूरा पढ़ के जाना पड़ेगा। तो सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को टोटल दस क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं, उनके दस आंसर शीट अलग से मिलेंगी, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक, जिसमें दो सौ सत्तर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप सभी इतना का इतना ये सारा का सारा भी पढ़ लेते हो ना, पूरी की पूरी चीजें पढ़ लेते हो, तो मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ आप जो है आपके सी सर्ट के एग्जाम में ए या बी ग्रेड से पास होंगे, ठीक है। ए या बी ग्रेड से आप सभी पास होंगे, मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ। लेकिन आप सभी को ये सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। कम से कम समय में अगर आप पास होना चाहते हो तो ये mission NCC model question paper आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कम से कम समय में इसमें आप अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए बी सर्टिफिकेट सी सर्टिफिकेट की कोर्स की फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हो तो इस नंबर पे आप हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेज सकते हो। अब देखिए बहुत सारे बच्चों के मन में एक डाउट होता है कि सर हम पेमेंट कैसे करें, पेपर हमारे पास आएंगे कैसे। तो देखिए पेमेंट करने के लिए सबसे पहले तो आप सभी को एक मैसेज भेजना है। क्या मैसेज भेजना है, तो हाई MISSION NCC, ठीक है। इस व्हाट्सएप नंबर पे एक मैसेज भेजना होगा आपको, हाई MISSION NCC. जैसे ही आप मैसेज भेजोगे तो आपको एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो पेमेंट में आपके पास फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम पे और व्हाट्सएप पे, ये सारे के सारे डिजिटल पेमेंट्स मोड से इनके द्वारा आप आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है तो उसका एक स्क्रीनशॉट, उसका एक स्क्रीनशॉट निकाल के आप सभी को इसी नंबर पे भेज देना है। तो कुछ ही समय में आप सभी के क्वेश्चन पेपर, आपके आंसर शीट, आपके नोट्स, आपके क्विज टेस्ट, ये सारा का सारा जो मटेरियल है ना आपको पीडीएफ फाइल में मिलेगा, ठीक है। पीडीएफ फाइल में आपको मिलेगा और ये आपके व्हाट्सएप पे आएगा। कहाँ पे आएगा, तो ये आपके व्हाट्सएप पे आएगा, इस बात को भी याद रखिए, आपके व्हाट्सएप पे आएंगे, पीडीएफ फाइल में आएंगे। पेपर का जो लैंग्वेज होगा भैया वो हिंदी होगा, ठीक है। बहुत सारे कैडेट हिंदी मीडियम के, तो ये पेपर उन सभी को हिंदी लैंग्वेज में मिलेंगे और पेपर जो है वो सिर्फ आर्मी विंग वालों के लिए, ठीक है। अगर आप नेवी और एयर वाले हो तो आपको सिर्फ कॉमन सिलेबस मिलेगा, स्पेशलाइज नहीं मिलेगा। अगर आप आर्मी विंग के कैडेट हो तो आपको सभी चीजें मिलने वाली है, ठीक है। आप टेंशन ना लीजिए, पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पे आएंगे सभी क्वेश्चन पेपर, पेपर का लैंग्वेज हिंदी होगा और ये आर्मी विंग वाले कैडेट्स जो है इसको परचेस कर सकते हो। तो अगर आपका कोई भी डाउट होता है या मान लो, ठीक है, तो आप तो आप मेरे साथ यहाँ पे फोन नंबर मैंने दिया हुआ है, मेरा मेरा फोन नंबर देख लीजिए, seven three eight five two eight one zero two three, ठीक है, ये मेरा फोन नंबर है। इस पे आप मेरे साथ कॉल पे भी बात कर सकते हो या आप हाई MISSION NCC इस तरीके से भी आ, मैसेज कर सकते हो। और मैंने एक MISSION NCC का एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, ठीक है, तो मैंने एक MISSION NCC का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में वही बच्चे ज्वाइंट है जिन्होंने इस कोर्स को परचेस किया है। अगर आप सभी उस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप सभी को इस कोर्स को परचेस करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आज जो पढ़ा रहा हूं ना, ये पीडीएफ जो है मैं उस व्हाट्सएप ग्रुप में भेज देता हूं ताकि उन बच्चों की प्रिपरेशन और अच्छे से हो, ठीक है। तो जितना भी मैं सुबह शाम जो भी पढ़ाता हूँ वो सारी की सारी पीडीएफ्स मैं उन बच्चों को सेंड कर देता हूँ ताकि उनकी प्रिपरेशन और अच्छे से हो। अगर आप सभी भी इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप सभी को इस कोर्स को परचेस करना होगा। तो ठीक है, तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वाली क्लास में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय का वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।